नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत हम अपना इकाई-6 हिंदी उपन्यास पढ़ रहे हैं और इसमें से हमने बहुत सारे अपने उपन्यासों को कर लिया है। अगर आपने अभी तक वो वाली हमारी वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर जो इकाई-6 के नाम से हमारा प्लेलिस्ट बना है उसे चेक कर सकते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे देवरानी-जेठानी की कहानी और परीक्षा गुरु उपन्यास के बारे में। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम जान लेते हैं देवरानी-जेठानी की कहानी और परीक्षा गुरु उपन्यास के प्रकाशन वर्ष और उसमें जो केंद्र हैं, केंद्रीय जो विषय है उसका बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले अगर देवरानी-जेठानी की बात करें तो इसका जो प्रकाशन वर्ष है वो है 1870, जबकि परीक्षा गुरु लिखा गया 1882 में। वहीं अगर लेखकों की बात करें तो देवरानी-जेठानी की कहानी उपन्यास के लेखक पंडित गौरीदत्त हैं, जबकि परीक्षा गुरु को लिखा है लाला श्रीनिवास दास ने। इन दोनों उपन्यासों के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो ये प्रश्न बनना स्वाभाविक है कि प्रथम उपन्यास कौन सा है और किस विद्वान ने किस उपन्यास को पहला उपन्यास माना है। तो देखिए, अगर देवरानी-जेठानी की बात की जाए तो इसको जो प्रथम उपन्यास मानने वाले हैं वो हैं डॉक्टर गोपाल राय, जबकि परीक्षा गुरु को पहला उपन्यास किसने माना है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। तो यहाँ से ये वाला प्रश्न बनने की संभावना ज़्यादा बनती है कि किस विद्वान ने किस उपन्यास को पहला उपन्यास माना है। वहीं अगर हम बात करें भाग्यवती उपन्यास की, तो भाग्यवती को देखिए जो पहला उपन्यास माना है ये माना है डॉक्टर विजय शंकर मल्ल ने। तो हो सकता है इसके बारे में भी पूछ लिया जाए। और भाग्यवती का जो प्रकाशन वर्ष है देखिए वो है 1877। इसके बाद हम देख लेते हैं कि जो देवरानी-जेठानी की कहानी है ये कैसा उपन्यास है। यह है प्रेमचंद पूर्व उपदेश प्रधान सामाजिक उपन्यास। तो देखिए उस वक्त जो किस तरीके के उपन्यास लिखे जाते थे, उपदेश प्रधान है ना, जिसमें उपदेशात्मकता रहती थी। तो जो देवरानी-जेठानी की कहानी है ये उपन्यास भी कैसा है, ये भी ऐसा ही उपन्यास है। और परीक्षा गुरु, ये दोनों, इन दोनों में क्या है, सिमिलरिटीज हैं कि ये क्या है, उपदेश प्रधान सामाजिक उपन्यास हैं। क्लियर है। फिर आता है कि जो उपन्यास की केंद्र में सर्वसुख बनिया और उसके दो बेटे और बहू हैं। तो देखिए केंद्र क्या है उपन्यास का, है ना, किन के इर्द गिर्द हमारी उपन्यास की कहानी घूमती है। तो देवरानी-जेठानी की कहानी में क्या होता है कि एक बनिया जो होता है सर्वसुख नाम का, उसके परिवार के इर्द गिर्द पूरी की पूरी कहानी घूमती है। वहीं अगर हम परीक्षा गुरु की बात करें तो पहली बात तो यह है कि ये अंग्रेजी ढंग का प्रथम उपन्यास माना जाता है और इसकी जो कथा है देखिए वो दिल्ली के कारोबारी व साहूकार लाला मदन मोहन पर केंद्रित है।
है ना। तो इसमें क्या है, दिल्ली का जो साहूकार है, रईस है, है ना। कई बार यहाँ से प्रश्न पूछता है कि मदन मोहन पर केंद्रित कौन सा उपन्यास है, ठीक है, जो रईस है, तो वो है परीक्षा गुरु। तो देखिए परीक्षा गुरु जो उपन्यास है वो कितने प्रकरणों में विभक्त है, इकतालीस प्रकरणों में इसको विभक्त किया गया है। तो ये तो हो गया इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी और इसकी जो इंट्रोडक्शन जैसी। अब हम देख लेते हैं आगे Devrani-jethani की कहानी और परीक्षा गुरु, जो ये दो उपन्यास हैं, इनके प्रमुख पात्रों के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए देवरानी जेठानी का जो प्रमुख पात्र है वो है सर्वसुख, है ना, और ये मेरठ का एक क्या है, प्रसिद्ध बनिया है। अगर हम इसके बाद देखें छोटे लाल, तो ये क्या है, उपन्यास का मुख्य पात्र है तथा सर्वसुख का छोटा बेटा पढ़ा लिखा और समझदार है, है ना। तो कई बार क्या होता है कि जो हमारे उपन्यास के जो पात्र होते हैं उनकी कुछ एक विशेषताओं के बारे में पूछ लिया जाता है, तो हल्की फुल्की इसको भी आपने याद कर लेना है। नेक्स्ट है देखिए छोटी बहू, ये देवरानी के नाम से या छोटी बहू को देवरानी कहते हैं ना, तो छोटे लाल की पत्नी पढ़ी लिखी होने के साथ साथ क्या थी, समझदार भी थी। तो इस तरीके का प्रश्न भी आपने देखा होगा, एक बार कहानी में पूछा था कि जो गैंगरिंग कहानी की लड़की है वो कैसी है, ठीक है। तो वैसे हो सकता है कि जो छोटी बहू है उसके पात्रों की भी हमें, छोटी बहू है उसके भी चरित्र के कुछ एक विशेषताएं हमें पूछ ली जाएं, तो हमें वो भी याद होनी चाहिए। फिर है दौलत राम, ये है सर्वसुख का बड़ा बेटा, जबकि ज्ञानो ये जेठानी है, दौलत राम की पत्नी है, ठीक है। और घर की बड़ी बहू जो अनपढ़ है, क्या है, साथ ही साथ वह अपनी सास तथा देवरानी की आलोचना करती रहती है, तो ये कम पढ़ी लिखी है और अपनी सास और देवरानी की क्या करती रहती है, ये आलोचना करती रहती है। तो ये है प्रमुख पात्र जो Devrani-jethani की कहानी उपन्यास के हैं। इसके अलावा देखिए कुछ अन्य पात्र भी हैं, जैसे सर्वसुख की जो दो बेटियां हैं पार्वती और सुखदेई, है ना। फिर उसके अलावा नन्हे हैं, मोहन हैं, और फिर आपका जो मुंशी टिकत नारायण हैं, और फिर हर सहाय, ठीक है। तो ये दो क्या हैं, ये आपके जो काबली शहर के अमीर हैं, क्लियर है ना। ये भी देवरानी जेठानी के क्या हैं, प्रमुख पात्र हैं। तो इनके ज़रिए पूरी की पूरी कथा क्या है हमारी उपन्यास की आगे चलती है। तो इन उपन्यासों के बारे में पूछ लिया जाता है कि कौन सा पात्र जो है किस उपन्यास का है, और इसी तरीके से ही प्रश्न बनते हैं, ठीक है। या उपन्यास के पात्रों के कुछ एक विशेषताएं हमें जो इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर छोटी बहू की जो देवरानी है उसके चरित्र की हो सकता है विशेषताओं को ज़्यादा पूछा जाए, क्योंकि पूरा का पूरा उपन्यास क्या है उसके ही इर्द गिर्द घूमता है, क्लियर है ना। फिर आता है आपका परीक्षा गुरु। तो परीक्षा गुरु में देखिए जो प्रमुख पात्र हैं इसके वो है मदन मोहन, जो लाला मदन मोहन है वो दिल्ली का क्या है, कारोबारी व साहूकार है, मध्यवर्गीय मनोवृत्ति से ये ग्रसित है, क्लियर है। फिर दूसरे जो प्रमुख पात्र हैं देखिए इसमें ब्रजकिशोर, जो मदन मोहन का क्या है, सच्चा मित्र है, बुद्धिमान एवं शिक्षित वो क्या है, वकील है।
क्लियर है ना? तो दो इसके जो प्रमुख पात्र हैं उन्हीं के इर्द गिर्द या उनको केंद्र में रखकर ही इस कहानी का जो है कथा आगे की ओर बढ़ती है। लेकिन इसके अलावा जो अन्य पात्र हैं, देखिए जो चुन्नीलाल हैं, शंभूदयाल हैं, बैजनाथ, पुरुषोत्तम दास, तो ये क्या है, ये कुटिल जो उसके दोस्त हैं लाला मदन मोहन के, ठीक है। तो ये प्रमुख पात्रों के नाम थे जो देवरानी-जेठानी की कहानी और परीक्षा गुरु के थे। तो यहाँ से जितने भी पात्र हैं इनके बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी हमें होना बहुत ज़रूरी है, इनके बारे में प्रश्न पूछ लिया जाता है। अब हम देख लेते हैं इनकी समीक्षा के बारे में। सबसे पहले हम देवरानी-जेठानी की कहानी की समीक्षा करते हैं। सबसे पहले अगर हम देखें कि इसमें क्या चीज़ है, पुनर्जागरण की चेतना से ये जुड़ी रचना है। तो पुनर्जागरण देखिए किस तरीके से है कि एक नई जागृति, नवीन जागृति जो छोटी बहू के माध्यम से हम देखते हैं कि जितनी भी समाज में जो व्याप्त बुराइयां हैं, ठीक है, चाहे बाल विवाह हो, विधवा विवाह हो, या फिर जो अन्य समस्या हैं, दहेज की जो समस्या हैं, ये सारी हमें इस चीज़ में, इस उपन्यास में देखने को मिलती है। तो इसलिए कहा गया है कि ये पुनर्जागरण की चेतना से क्या है, जुड़ी हुई रचना है। अशिक्षा के कारण मध्यवर्गीय परिवारों की स्थिति क्या थी, दयनीय थी और नारी शिक्षा सामाजिक परिवर्तन में आवश्यक थी। और इसीलिए क्या कहा जाता है कि ये जो उपन्यास है इसकी जो रचना की गई है वो इसीलिए की गई है कि ताकि स्त्री शिक्षा को लेकर के, है ना। तो आगे देखिए उपन्यास में सर्वसुख के बेटे व बहू हैं। तो सर्वसुख नाम का एक बनिया है और उसके दो पुत्र हैं, दौलत राम और छोटेलाल, और दो पुत्रियां भी हैं, सुखदेई और पार्वती। हमने पीछे जब पात्रों के बारे में पढ़ रहे थे वहाँ पर हमने देख लिया, ठीक है। अब देखिए जो सर्वसुख के बड़े बेटे दौलत की पत्नी है जो ज्ञानो है उसका नाम, और छोटे जो बेटे हैं छोटे लाल, है ना, उसकी पत्नी क्या है, वो छोटी बहू के नाम से जानी जाती है। तो देखिए छोटे लाल उसको छोटे छोटे कहने से ही उसका नाम क्या पड़ा है, छोटे पड़ा है। तो जो छोटी बहू है, जो देवरानी है, वो पढ़ी लिखी समझदार, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया, ठीक है। तो जबकि बड़ी बहू जो क्या थी वो उसकी अनपढ़ थी और अपनी सास और देवरानी की आलोचना करती रहती है। फिर आता है कि जो छोटी बहू थी देखिए वो संस्कारी थी, धन संपत्ति तथा जायदाद का कोई उसे लालच नहीं था, किंतु जो बड़ी बहू थी लालची स्वभाव की थी और इसी लालची स्वभाव के कारण ही उसने अपने पति जो दौलत राम होता था उसके साथ और सास को छोटी बहू के विरुद्ध भड़का कर क्या कर दिया, घर का बंटवारा करवा दिया। और अंत में भी हम ये देखते कि उसकी स्वार्थ प्रवृत्ति दिखती है हमें, जब जायदाद के बंटवारे में मंडी की दुकान में क्या होता है कि दौलत राम के हिस्से में आई थी, तब भी बड़ी बहू क्या है, खुश नहीं थी, क्योंकि वह छोटे के जो हिस्से में हवेली आने की बात पर मन ही मन क्या थी, असंतुष्ट थी। इसलिए हवेली ले जा से जाते समय वह दो खिड़कियों के दरवाजे तथा चौखट उतार कर अपने साथ ले गई। तो यहाँ से हमें देखिए स्पष्ट हो जाता है कि व्यक्ति को चाहे जितनी भी धन संपत्ति मिल जाए वह दूसरों की संपत्ति देकर कभी खुश नहीं रह रह सकता। तो ये चीज़ इसमें प्रमुखता से बताई गई है। और इसके साथ ही साथ देखिए जो समाज में प्रचलित बुराइयां थीं, है ना, तो उनको ख़त्म किसके माध्यम से करवाने की कोशिश की गई है, जो छोटी बहू है, छोटे लाल और उसकी पत्नी समाज के विपरीत जाकर बाल विवाह न करवाने का निर्णय लेते हैं। अपने जो पुत्र होते हैं उनका वो बाल विवाह न कराकर उनकी पढ़ाई लिखाई पर अधिक ध्यान देते हैं। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि ये एक अलग तरीके का उपन्यास या अलग समाज की बात करता है, ठीक है। और छोटी बहू और छोटे लाल के ज़रिए ही इन्होंने इस बात को बताने की कोशिश की है। क्लियर है? ठीक है। नन्हे जो है देखिए वो छोटी बहू और छोटे लाल का क्या है, पुत्र है। उसकी सगाई कई जगह से आई, किंतु छोटे लाल और उसकी बहू ने क्या कर लिया, सगाई वापस कर दी। पुराने समाज में बहुत बड़ी बात थी, किंतु छोटे लाल और उसकी पत्नी ने क्या किया, समाज के खिलाफ जाकर ये फैसला किया और ये बहुत बड़ा एक तरीके से इसको कह सकते हैं कि क्रांतिकारी फैसला था उनका, ठीक है। और इसके अलावा ही उन्होंने क्या किया कि जो छोटी बहू के प्रयासों से ही जो उनकी मामी की बेटी थी उसका उन्होंने क्या करवा दिया, पुनर्विवाह करवा दिया। यहाँ पर मम्मी हो गया, आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा कि यहाँ पर क्या होगा, मामी होगा, कि उनकी जो बेटी थी उसका जो पति था वो क्या था कि पतंग उड़ाते हुए छत से नीचे गिर गया था और उसकी मृत्यु हो गई थी। इस कारण जो उनकी मामी की बेटी थी वो मात्र दस वर्ष की अवस्था में ही क्या हो गई थी, विधवा हो गई थी। परंतु जो छोटी बहू थी उसने क्या किया, पुरजोर कोशिश के चलते उसने उसका एक बार फिर से विवाह करवा लिया, जिससे अब उसका एक जीवन खुशियों से एक तरीके से भरा पूरा हो गया था। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि छोटी बहू का जो रोल है वो इस उपन्यास में शुरुआत से लेकर के अंत तक देखने को मिलता है और जो एक कैसी है, जो एक प्रगतिशील विचारों वाली स्त्री है। क्लियर है ना। फिर आता है स्त्री शिक्षा, इस प्रमुख, इसका प्रमुख उद्देश्य है इस उपन्यास का। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ देखिए इस उपन्यास की क्या है कि स्त्री शिक्षा इसका क्या है, प्रमुख उद्देश्य है। तो ये था देवरानी जेठानी की समीक्षा कि इस उपन्यास में स्त्री शिक्षा के ऊपर ही ज़्यादा तवज्जो दी गई है कि समाज में जो भी रूढ़ियाँ व्याप्त हैं उनको ख़त्म करने की कोशिश की गई है। और साथ ही साथ जो अन्य बुराइयाँ देखिए, जैसे समकालीन नारी की सामाजिक पारिवारिक स्थिति और बाल विवाह, विवाह में फिजूल खर्ची, बंटवारा, वृद्धों और बहुओं की समस्याएं, स्त्री शिक्षा आदि समस्याओं का भी इसमें क्या किया गया है, वर्णन देखने को मिलता है। तो ये था देवरानी जेठानी उपन्यास की थोड़ी सी समीक्षा। अब हम देख लेते हैं जो Pariksha Guru upnyas है उसकी समीक्षा के बारे में देख लेते हैं कि मदन मोहन अत्यधिक संपन्न व्यक्ति हैं, लेकिन पश्चिमी आधुनिकता के प्रवाह में पड़कर लगातार अपव्यय के कारण कई तरह के संकटों में फंस जाते हैं। तो देखिए ये जो उपन्यास है ये पूरा का पूरा मदन मोहन के इर्द गिर्द ही घूमता है, जो एक तरीके से रईस है, है ना, लेकिन वो क्या करता है, निरंतर जो उसके कटु जो कुटिल दोस्त हैं उनके कुचक्र में फंस जाता है और वो उसको जो बुरे कामों में संलिप्त कर देते हैं, जिस कारण उसका सारा धन और उसकी शोहरत जो है वो ख़त्म हो जाती है। लाला मदन मोहन के चाटुकार जो मित्र हैं उन्हें अवनति की ओर ले जाते हैं, परंतु ब्रज किशोर मदन मोहन का साथ देता है और बुरे रास्ते पर जाने से रोकने के उपदेश देता रहता है। तो देखिए लाला मदन मोहन के जो चाटुकार मित्र हैं वो उसे क्या कर देते हैं, अवनति पर ले जाने के लिए क्या कर देते हैं, अलग अलग तरीके से अलग अलग साधनों से उसको प्रोत्साहित करते रहते हैं कि वो गलत रास्ते पर चला जाए। तो ऐसी स्थिति में सिर्फ और सिर्फ उसका जो दोस्त होता है ब्रजकिशोर, जो पेशे से एक वकील है, वो उसका साथ देता है, जो बहुत ही बुद्धिमान व्यक्ति है, है ना। तो लेखक ने देखिए क्या स्पष्ट करने की कोशिश की है कि बिगाड़ने वाले जो स्वार्थी मित्र हैं वो विपत्ति पर आने वाले मदन मोहन का साथ छोड़ जाएंगे, परंतु विपत्ति की परीक्षा ही सच्चे या स्वार्थी मित्र का निर्णय करती है, है ना। तो जब विपत्ति आती है तो तब ब्रजकिशोर ही उसका क्या कर देता है, साथ देता है। तो जो लाला मदन मोहन है, देखिए वो व्यापारी और महाजनी संस्कृति के क्या माने गए हैं, प्रतीक माने गए हैं, जो सामंतवादी प्रवृत्ति से जकड़े हुए हैं। उनके माध्यम से उपन्यासकार ने ये दिखाने का प्रयास किया है कि व्यापार वाणिज्य की जो निरंतर बढ़ती हुई शक्ति है वह चापलूसों और सामंती अविवेक से घिरी हुई है। और यदि हम भारत का विकास चाहते हैं तो हमें भारत को ऐसी कुप्रवृत्तियों से मुक्त कराना होगा ताकि हमारा और हमारे भारत का क्या हो सके, सही मायने में विकास हो सके। तो ये प्रमुख उद्देश्य है लाला श्रीनिवास दास का इस उपन्यास को लिखने का, ठीक है ना। फिर आता है देखिए देश के प्रति चिंता। तो ये बात इसी में मैंने शामिल कर दी कि देश के प्रति क्या उनकी चिंता व्यक्त की गई है कि हमें अपनी जो पूंजी है उसका संरक्षण करना चाहिए और उस पूंजी का संरक्षण तथा उपयोग अपने देश के हित के लिए ही करना चाहिए। तो यही बात उपन्यास में कहने की कोशिश की गई है। तो ये था प्रमुख जो चीज़ें जो परीक्षा गुरु के संबंध में थी। इसमें इससे ज़्यादा और चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन मैंने आपको हल्का हल्का बता दिया कि इस उपन्यास में क्या चीज़ दिखाई गई है, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं इनसे संबंधित जो प्रमुख प्रश्न बनते हैं। पाँच छः छः प्रश्न मैंने दोनों उपन्यासों से उठाए हैं कि इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना हो सकती है। तो देखिए देवरानी-जेठानी की कहानी से संबंधित जो प्रश्न है, पहला प्रश्न देख लेते हैं कि देवरानी-जेठानी की कहानी को हिंदी का प्रथम उपन्यास किसने माना। तो इस तरीके का पहला प्रश्न बन सकता है कि किसने माना है, ये हमने पीछे चर्चा कर ली है। फिर आता है कि देवरानी-जेठानी की कहानी किस तरह का उपन्यास है। तो ये वाली चीज़ भी हमने अपनी पहली ही स्लाइड में देख ली थी कि जो देवरानी-जेठानी की कहानी किस तरह की है, किस तरह का उपन्यास है, ये ये है आपका उपदेश प्रधान, ठीक है, और सामाजिक उपन्यास। फिर है देवरानी-जेठानी की कहानी के अलावा ज्ञानो किस उपन्यास की पात्र है। तो देखिए ज्ञानो, हमने जब उपन्यासों के बारे में पढ़ रहे थे तो हमने उस दिन भी पढ़ा था ज्ञानो और काली, तो किस उपन्यास के वो प्रमुख पात्र हैं, धरती धन न अपना, जो जगदीश चंद्र का उपन्यास है और दलित जीवन पर आधारित उपन्यास है। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि ज्ञानो किस उपन्यास की पात्र है, तो देवरानी-जेठानी की कहानी में भी ज्ञानो आती है, जबकि जो आपका दूसरा उपन्यास है देखिए धरती धन न अपना, उसमें भी क्या है, ज्ञानो नाम की पात्र है। क्लियर है ना। तो यहाँ पर जो ज्ञानो है वो कौन है, जेठानी है, जो अनपढ़ है। फिर प्रश्न नंबर चार है देखिए स्त्री शिक्षा के लिए रचा गया पंडित गौरीदत्त का उपन्यास कौन सा है।
तो ये वाला तो यही उपन्यास है। फिर है देवरानी-जेठानी की कहानी उपन्यास में किन किन समस्याओं को चित्रित किया गया है। तो वो वो समस्याएं मैंने आपको बता दी, जिसमें बंटवारा, स्त्री शिक्षा, बाल विवाह, है ना, और जो आपका विधवा विवाह इत्यादि इत्यादि जो भी समस्याएं हैं वो इस उपन्यास में दर्शाई गई हैं। एक बार इनको आप फिर से अच्छे से देख लीजिएगा, इस तरीके के प्रश्न अब पूछे जाने लगे हैं। अगला है देवरानी-जेठानी की कहानी उपन्यास की भाषा शैली में कौन-कौन सी विशेषताएं रखी हैं या किन-किन विशेषताओं को रखा है। तो यहाँ कौन-कौन सी विशेषताओं को रखा की जगह हो सकता है कि किन-किन की विशेषताओं को रखा जाए, ये सही होगा, इसकी जो सेंस होगी, है ना। तो देखिए उनकी जो कहानी की जो विशेषताएं थी भाषा शैली की, तो कौन-कौन सी उसमें थी, जैसे किस्सा गोई, है ना, किस्सा गोई मतलब कथा कहने का जो तरीका है वो है, ठीक है। फिर उसमें जो आपका लोक भाषा के अर्थ गर्भित जो शब्द हैं उसका प्रयोग है, बोलचाल और उसमें मुहावरेदार लोकोक्तियों का जुड़ाव है, ठीक है। तो ये कुछ एक चीज़ें हैं, तो इन चीज़ों को, इन विशेषताओं को इस उपन्यास में दिखाया गया है उपन्यासकार के द्वारा। तो ये थे देवरानी जेठानी के संबंध में कुछ प्रश्न। इसका जो प्रकाशन काल है वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि किसका है, ये भी आपको पता है। अब हम देख लेते हैं अगला जो परीक्षा गुरु है उससे संबंधित प्रश्न। तो देखिए अंग्रेजी ढंग का प्रथम मौलिक उपन्यास, तो ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, इसको याद करना जरूरी है। फिर है उपन्यास के अतिरिक्त किस क्षेत्र में लाला श्रीनिवास दास ने भरपूर ख्याति प्राप्त की। तो देखिए उपन्यास के अलावा अन्य जो चीज़ें हैं तो लाला श्रीनिवास दास ने किस विधा में लिखा है, ये कहने का मतलब है यहाँ से, ठीक है ना। तो कौन-कौन से लाला श्रीनिवास दास के नाटक हैं, तो यहाँ पर इतना मैं आपको बता रहा हूँ कि इसके अलावा इन्होंने नाटक लिखे हैं और कौन से इनके नाटक हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताना। अगला प्रश्न है लाला मदन मोहन को कुपथ पर जाने से रोकने के लिए कौन उपदेश देता रहता है। तो ये वाली बात भी हमने समीक्षा के दौरान कर ली कि उसको बुरे रास्ते से जाने से कौन रोकता है और कौन उपदेश देता है, जो उसका मित्र है। तो मित्र कौन है वो भी आप मुझे बता सकते हैं। क्या परीक्षा गुरु उपन्यास उपदेश आख्यान की श्रेणी में आता है? तो ये वाला प्रश्न देखिए, उपदेश आख्यान की श्रेणी में, तो ये भी उसी पहली ही स्लाइड से लिया गया है कि क्या है, ये दोनों उपन्यास कैसे हैं, उपदेश प्रधान सामाजिक उपन्यास हैं, ठीक है। तो ये आख्यान की श्रेणी में आता है, सही है ये, है ना। फिर है प्रश्न नंबर पाँच, परीक्षा गुरु उपन्यास में जगह जगह इंग्लैंड और यूनान के इतिहास से दृष्टांत दिए गए हैं, यह दृष्टांत मुख्यतः किसके कथनों में आते हैं? तो देखिए ये वाली जो पंक्ति है, ये वाला जो प्रश्न है बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ से दो प्रश्न आपके खुद ब खुद बन रहे हैं। सबसे पहली बात तो ये कि परीक्षा गुरु उपन्यास में जगह जगह कहाँ के इतिहास से दृष्टांत दिए गए हैं, तो ये है इंग्लैंड और यूनान के इतिहास से, ठीक है ना। तो ये याद रखना है कि किसमें, परीक्षा गुरु में है। और यह दृष्टांत मुख्यतः किस पात्र के कथनों से व्यक्त होते हैं। तो देखिए ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ये किससे, किसके जो कथन थे जहाँ से हमें पता चलता है कि इसमें क्या है, यूनान और इंग्लैंड के इतिहास के दृष्टांत दिए गए हैं। तो ये है ब्रजकिशोर। क्लियर है ना? तो ये था जो परीक्षा गुरु है उससे संबंधित कुछ प्रश्न। तो फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर इस लेक्चर में आपको कुछ एक त्रुटियां लग रही हैं या कुछ एक आपके सुझाव हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।